Hello everyone, welcome back to KR Study adda। तो दोस्तों, जो लोग ncl की नेक्स्ट वैकेंसी की तैयारी में लगे हुए हैं तो उनके लिए GK के कुछ क्वेश्चंस हैं, उनका कुछ सेट्स लेकर आई हूँ मैं। इसके पार्ट 15 बनाऊंगी और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट वो क्वेश्चन है जो हर एक nclexam में पूछे गए हैं। उन सारे क्वेश्चंस को कलेक्ट करके मैंने ये वीडियो बनाया है। तो अगर आप भी उस वैकेंसी की तैयारी कर रहे हैं तो प्लीज़ वीडियो के हर एक पार्ट को ज़रूर देखें और उस वीडियो को पूरा देखें। चलिए अब देखते हैं क्वेश्चंस क्या-क्या हैं और कैसे उनके आंसर्स रखे हुए हैं। ये उन क्वेश्चंस की लिस्ट है जो ncl के द्वारा लिए जाने वाले हर एक एग्ज़ाम में पूछे जाने वाले इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में से कुछ क्वेश्चंस हैं। तो प्लीज़ क्वेश्चंस को पूरा ज़रूर देखें और बहुत ही शॉर्ट वीडियो बनाने का सोचा है मैंने, ताकि आप लोग बहुत ही कम टाइम में बहुत ही ज़्यादा क्वेश्चंस अच्छे से कवर कर पाएँ। तो चलिए देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है आपका, भारत का राष्ट्रगान जन गण मन सर्वप्रथम कब गाया गया? ठीक है, कब गाया गया है ये ध्यान दीजिएगा। ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है बहुत सारे एग्जाम्स में, इंक्लूडिंग ncl। तो इसका आंसर होगा 27 दिसंबर 1911। और गाया कहाँ गया था? कांग्रेस के द्वारा गाया गया था कोलकाता अधिवेशन में। ठीक है, मैं आप लोगों को ऑप्शन के थ्रू नहीं करा रही हूँ ताकि आप लोगों को ये चीज़ें एकदम रट जाएं। ठीक है, ये 15 क्वेश्चन है, एक बार में इन्हें पूरा लर्न करना है। चलिए अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, भारत में पहली बार राष्ट्रीय आपातकाल घोषित किया गया कब? ठीक है, तो भारत में जो पहली बार राष्ट्रीय आपातकाल कब घोषित किया गया वो डेट पूछी गई है। ये घोषित किया गया था 26 अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ को। ठीक है, 1962 की बात करें तो चाइना वॉर भी इसी टाइम पे हुआ था। ठीक है, उसी टाइम पे ये आपातकाल घोषित किया गया था। तो अपन क्वेश्चंस को कुछ ऐसे रिलेट करके लर्न करेंगे। ठीक है, चलिए अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, भारतीय राज्य की पहली महिला मुख्यमंत्री कौन थी? ध्यान दीजिएगा, क्वेश्चन है पहली महिला मुख्यमंत्री। इसका आंसर है सुचेता कृपलानी, जो कहाँ से बिलोंग करती थी? ये उत्तर प्रदेश से बिलोंग करती थी। ठीक है, बहुत ही ये स्टैटिक क्वेश्चन है जो भी है ये मैं बता रही हूँ, ये हर एक एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो आप लोगों को ऑप्शन के थ्रू इन्हें लर्न नहीं करना है, इन्हें one line as a one line of fact learn करना है। ठीक है, जैसे क्वेश्चन पूछा जाएगा वैसे आपके दिमाग में आंसर आना चाहिए। ठीक है, चलिए अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो क्वेश्चन नंबर 4 है आपका, भारतीय राज्य की पहली महिला राज्यपाल कौन थी? कौन थी पहली महिला राज्यपाल? श्रीमती सरोजिनी नायडू, उत्तर प्रदेश की। ठीक है, तो अगर देखा जाए तो इन दोनों में रिलेशन क्या है? यूपी मतलब उत्तर प्रदेश के ही हैं दोनों, पहली मुख्य महिला मुख्यमंत्री भी और पहली महिला राज्यपाल भी। ठीक है, चलिए अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो क्वेश्चन नंबर 5 है आपका, राज्यसभा धन विधेयक को कितने समय तक रोक कर रख सकती है? धन विधेयक का मतलब होता है मनी बिल। तो जो मनी बिल पास किया जाता है उसको राज्यसभा कितने दिन तक रोक सकती है? उसे डिक्लाइन तो कर नहीं सकती है, सिर्फ उसके पास किस चीज़ की पावर होती है? रोकने की। तो कितने दिनों तक? 14 डेज तक। ठीक है, 14 दिनों तक उसे रोक कर वो रख सकती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, कील नहर किसको जोड़ती है? ठीक है, तो कील नहर किसको जोड़ती है? उत्तरी सागर को बाल्टिक सागर से। ठीक है, किसको? उत्तरी सागर को बाल्टिक सागर से। अच्छा, अब हम इसे रिलेट कैसे करेंगे? बाल्टी जो होती है ना, जो उसमें अपन क्या ठोकते हैं? कील ठोकते हैं। ठीक है, तो ऐसे कुछ आप रिलेट करके लर्न करो जिससे कि आपको चीज़ें बिल्कुल भी भूलेंगी नहीं। ठीक है, चलिए, हर एक का रिलेशन मैं नहीं बना सकती हूँ, ना मैं बता सकती हूँ, आप खुद से रिलेट करेंगे तो आपको ज़्यादा अच्छे से याद रहेगा। मैंने एक ट्रिक बताई है कि आप ऐसे रिलेट करके याद करेंगे तो आपको चीज़ें ज़्यादा अच्छे से याद रहेंगी। चलिए अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो क्वेश्चन नंबर सेवन है आपका, एक समुद्री मील किसके बराबर होता है? किसके बराबर होता है? अठारह सौ बावन मीटर के। ठीक है, ये किलोमीटर में पूछा जाएगा तो अपन वन थाउजेंड डिवाइड करके इसे अपन कैलकुलेट कर लेंगे। ठीक है, बस आपको क्या याद रखना है? डिजिट याद रखना है अठारह सौ बावन मीटर के। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, सबसे ऊंचा बांध कौन सा है? ठीक है, सबसे ऊंचा बांध कौन सा है? टिहरी बांध। कहाँ पर है ये? ये उत्तराखंड में है और किस नदी पर है? तो ये भागीरथी नदी पर है। तो इस क्वेश्चन को मैंने तीन तरीके से बताया आपको, तीन तरीके से आप इससे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि पूछा जा सकता है ऊंचा बांध कौन सा है, तो आप उसका आंसर करेंगे टिहरी बांध। कौन सी नदी पर है ये भी पूछा जा सकता है, तो आपके पास आंसर होगा भागीरथी। किस स्टेट में है तो आपके पास आंसर होगा उत्तराखंड। ठीक है, तो आपको एक क्वेश्चन लर्न करना है जिससे आपको उसमें से तीन क्वेश्चन अपने आप ही लर्न हो जाएंगे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, सबसे लंबा बांध कौन सा है? तो सबसे लंबा बांध कौन सा है? हीराकुंड बांध। ठीक है, कहाँ पर है ये? महानदी पर है और उड़ीसा में है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, अर्जुन पुरस्कार किस वर्ष शुरू हुए? तो कब शुरू हुए? 1961 में। ठीक है, अब देखिए इस डेट को कैसे रिलेट करेंगे। अर्जुन पुरस्कार, अर्जुन जो थे वो एक ही थे, एक ही अर्जुन हुए हैं, उनके अलावा कोई उनके जैसा नहीं हुआ। ठीक है, तो 1961 में जो वन आ रहा है वो उससे अपन ऐसे रिलेट कर लेंगे कि 1961 में वन जो आ रहा है उसका मतलब है कि एक ही बार जो चीज़ हुई होगी उसका पूछा गया। ठीक है, तो अर्जुन पुरस्कार किस वर्ष शुरू हुए? 1961 में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो मैग्सेसे पुरस्कार पाने वाले पहले भारतीय कौन थे? ये थे विनोबा भावे। ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, स्वांग किस राज्य की लोक नृत्य कला है? किस राज्य की है ये? ये हरियाणा की है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, विजय स्तंभ कहाँ स्थित है? तो ये चित्तौड़गढ़ में स्थित है। ठीक है, ऐसे जितने भी नाम होंगे, विजय स्तंभ और जो भी ऐसे नाम होंगे, महाराणा प्रताप, कुछ भी, तो ये सारे राजस्थान चित्तौड़गढ़ से ही रिलेटेड होते हैं। ऐसा एक दिमाग में अपन को बना के चलना है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, राष्ट्रीय मतदाता दिवस कब मनाया जाता है? ये कब मनाया था? 24 जनवरी को। ठीक है, चलिए नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन देखते हैं। हड़प्पा की सभ्यता किस युग से संबंधित है? तो ये किस युग से संबंधित है? कांस्य युग से। ठीक है, ये तो थे आज के 15 क्वेश्चन जो मैंने काफ़ी शॉर्ट टाइम में कंप्लीट करने की कोशिश की है। पाँच मिनट में मैंने सोचा आपको पंद्रह क्वेश्चन मैं लर्न करा सकूँ और ऐसी ही सीरीज़ आएगी आपकी फिफ्टीन पार्ट में, जिससे कि आपके आने वाले जो भी NCL के पेपर्स, जो भी एग्ज़ाम्स होने वाले हैं, उन सब में आपका GK कवर हो जाएगा। आपको GK की बिल्कुल भी अलग से प्रिपरेशन नहीं करनी पड़ेगी, क्योंकि ये मैं सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बहुत ही जगह से निकाल कर आपके लिए ला रही हूँ। ठीक है, चलिए फिर वीडियो अगर अच्छा लगता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, ताकि मुझे भी बहुत मोटिवेशन मिलता है नेक्स्ट वीडियो बनाने के लिए। और कमेंट करके बताएं अगर आप इसके अलावा भी किसी टॉपिक पर, स्पेसिफिक टॉपिक पर चाहते हैं कि आप हिस्ट्री के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हमें बताएं, जियोग्राफी के बताएं, ऐसा अगर आप चाहते हैं तो आप मुझे प्लीज़ कमेंट करके बताएं, मैं उस पर भी वीडियो बनाऊंगी। और चलिए फिर, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ऐसी अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you for watching.